हेलो एवरिवन क्या हाल है तो आज हम लोग बात करने वाले हैं 95 प्लस मार्क्स मैस के पेपर में कैसे हासिल करें देखो यह impossible काम नहीं है हना बहुत मुश्किल काम नहीं है थोड़ा सा अगर महनत करोगे तो आसानी से मैस में जो 95 प्लस मार्क्स हासिल कर सकती हो तो वीडियो क आखिर तक आप बने रहें ताकि आपको मालूम रहे कि क्या क्या प्लानिंग करना है किन बातों से आपको बचना है किन बातों पर आपको अमल करना है ठीक है तो हम लोग देखते सबसे पहले हमें मालूम होना चाहिए कि मैस का पेपर पैटन क्या है हना उसके इसाब से हम प रहता है, compulsory charge रहता है, यह इसको तो आपको करना है, बहुत easy रहता है, आपको option दिया रहता है, ठीक है, और यह question ज्यादा तर जो होता है, आपके problem set से पुछता है, तो algebra हमको मालूम दो पार्ट होते हैं, एक होता है, आपका algebra होता है, और दूसरा क्या होता है, आपका geometry, दू इस इस पालड़ च्वाइस question कहो गया, अब B जो होता है, उसमें भी आपको कितने question करने रहते हैं, उसमें भी आपको 4 question करने रहते हैं, वो भी 4 question जो रहता है, ठीक है, अब भी 4 गौशारों कांबसरी रहता है, एक भी आपको छोड़ना नहीं रहता है, clear, अई यह भी एक marks अज़रो बात कर लेते एक्टिविटीटी वाला के बाद हम लोग कोई कोई नमर दो पांच में से आपको कितना करना है सिर्फ चार कोईशन करना है ठीक है तो उसमें आठ मार्क्स आपको मिलेगा यानि हर कोशन पर आपको दो मार्क्स मिलेगा अगर हम लोग एक्टिविटी वाले कुशन की बात करते हैं तो यह आपको अच्छे से मालूम होना चाहिए अक्टिविटी बेस कुशन में क्या रहता है फिल अप टाइप रहता है हना कुछ पॉइ ह habl Iz Pink impossible है। सब्सक्aju क्ना सब्सक्रणानिक फिर इसक्षिक ना रहे गाँ तो त्स्यक्षिण किता हैं नहीं तक यह कितना रहेगा छे मांग्स का चीए रहेगा आपका चार में से दो करना रहेगा अगर चारो करो कि धवारा यानि कि आप देख रहे हो कि चार ही कोशन है ठीक है चार में से सिर्फ दो करना है दो नहीं करोगे तो बीचे लेगा सिर्फ दो करना है वह असानी से तुम कर सकते हो फिर इसके बाद देखो तुम्हारा असल problem कहां start होता है question number 4 और question number 5 यह तुम्हारा main problem है अगर मैं दोनों की बात कर लेता हूं तो 8-11 marks यहीं तुम्हारा important है यहीं पर problem create करता है अगर यह दोनों इसके उपर वाली अगर मैं बात कर लूँ यह दो question जो होता है यह कहां से आता है यह 3 marks का question आता है यह 3 marks का question ज्यादा तर्जिव होता है आपके exercise का जो जो भी exercise रहता है जो भी practice होता है उसके आखिर वाले जो question होते ना जो बड़े-बड़े question होते वर्ड problems हो गए रहा linear equation में जो word problem है या फिर arithmetic question number जो आपको देखेंगे question number 4 और question number 5 यह दोनों question क्या होता है book के बाहर का आता है ठीक है यह आपको आजमाता है कि आपका जो knowledge कितना है book को पढ़ने के बाद उसको अच्छे से analyze करने के बाद आपके इंदर knowledge कितना भरा पढ़ा है उसको analyze करने के बाद क्या कोशन आप कर पाते हो ये डिपेंड करता है तो ये जो कोशन करने के लिए कोशन नमर 4 और 5 इसके लिए आपको अच्छे से practice करना पड़ेगा कम से कम अपने book को दो से तीन बार पढ़ना पड़ेगा जो problem set के जो word problem उसको अच्छे से करना पड़ेग जो बाहर के कोशन आने वाले उसी type के कोशन बहुत ज्यादा कोशन में कराने का target लेगे चलूँगा ठीक है तो आपको एक बात यह समझना है कि अगर आपको marks ज्यादा get करना है तो पहले शुरू की जो कोशन है वो book से आने वाले है और बाकी दो कोशन जो आने वाले है वो बाहर के आने वाले 20 marks का तुमको तो oral में से मिल नहीं वाले है 19 या 20 तो मिली जाएगा आपको ठीक है तो बाकी 80 marks में से 20 marks बाहर का वो 20 marks ही get करना जिसने 22 marks वो get कर लिया 22 में से 20 भी निकाल लिया या 18 भी निकाल लिया तो आसानी से 95 plus marks get कर सकता है तो यह करने के लिए आप help practice करना पड़ेगा अगल के उपर तभी आप marks get कर सकती हो और इसके ल достаточно मैंने ने बताया हमारे चैनल पे olution North 4 और question number 5 के extra practice कराइगा question number 4 और question number 5 के extra practice जो होगा हमारे चैनल पर कराया जाएगा अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को subscribe करना और like करना ना भूले ताकि आपको जो भी question मिले है ना उसका notification आपको मिल जाए bell icon दबाऊगे तो आपको notification मिलेगा तो bell icon भी दबाना ना भूले ताकि हम लोग जो भी question question number 4 और question number 5 कराएंगे इस चैनल के उपर तो आपको आसानी से मिल जाए ठीक है तो बच्चो आज के लिए बस इतने ही अगले वीडियो में फिर आती है अच्छे question के साथ